अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही मज़ेदार Paya की रेसिपी लेकर आई हूं। आज मैं यहां पर 10 किलो पाए से Nalli Nihari की रेसिपी बनाकर शेयर करूंगी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप इस तरह से ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो मेरी रेसिपी को फॉलो करके देखिए। घर के मसालों से हम यहाँ पर Nalli Nihari बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Paya की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने बड़ा सा देगची ले लिया है, जिस पर मैं ले ली हूँ दस किलो Paya, जिसे पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। Paya में मैंने लिया, यहाँ पर लिया है बम का गोश्त भी लिया है, खुर भी लिया है, नली भी लिया है। सभी को मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ हाफ़ के जी करीब प्याज और साथ ही हमें यहाँ पर लेना है दस से पंद्रह हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने प्याज को रफली चॉप कर लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पर छः चम्मच के करीब डाल देती हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देंगे आठ चम्मच के करीब नमक। तो नमक जो है ना हम बाद में भी इस्तेमाल करेंगे, आप अपने टेस्ट के मुताबिक लीजिएगा। मैंने यहाँ पर 10 किलो Paya का इस्तेमाल किया है। अब मैं यहाँ पर कुछ पाउडर मसाले डालूंगी और खड़े मसाले। तो इसी के साथ मैंने यहाँ पर ले लिया है चार से पाँच तेज़पत्ता, उसे मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। पाउडर मसालों में हमें लेना है चार चम्मच हल्दी पाउडर, चार चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक इंच का लेना है दालचीनी का टुकड़ा, बीस लेना है छोटी इलायची, दो चम्मच लेना है लौंग और साथ ही छः चम्मच हमें लेना है काली मिर्च, चार चम्मच लेना है सौंफ और साथ ही हमें यहाँ पर चार से पाँच लेना है बड़ी इलायची। सभी को हमें यहाँ पर डाल देना है। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ कच्चा पपैया। कच्चा पपैया अगर हम यहाँ पर डालेंगे, इससे क्या है ना हमारा Paya जो है टेंडर होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर देख पर इसे बनाने वाली हूँ। हम यहाँ पर जो है ना प्रेशर कुकर का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ले लिया है कच्चा पपैया, जिससे क्या ना हमारा Paya बहुत जल्द टेंडर हो जाएगा, गल जाएगा। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार से पाँच लीटर के करीब पानी। पानी आपको यहाँ पर बिल्कुल सफिशेंट देना है और साथ ही क्या है ना गोश्त भी मैंने डाला है तो वो भी पानी छोड़ेगा, लेकिन यहाँ पर क्या है ना उसका जो नली है वो ज़्यादा रहता है, खुर है तो वो पानी नहीं छोड़ता है, तो उस हिसाब से आप यहाँ पर ज़्यादा पानी डालिएगा। तो सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसे चार से पाँच घंटे के लिए स्टोव के लो फ्लेम पर इसे पकने के लिए छोड़ दूँगी। आप चाहें तो लकड़ी का जो चूल्हा होता है, कोयले के चूल्हे में भी आप इसे बना सकते हैं, या फिर अगर आप कुकर पर बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर तीन व्हिसल हाई फ्लेम पर लगा लें और लो फ्लेम पर उसके बाद आप इसे एक घंटे के लिए पकने के लिए छोड़ दें। जब तक हमारा Paya पक रहा है तो यहाँ पर देखिए मैंने ले लिया है दो किलो के करीब प्याज और साथ ही मैंने यहाँ पर हरी प्याज का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो हरी प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर दो किलो प्याज लिया है, जिसे हमें क्या करना है, इस तरह से रफली चॉप कर लेना है। हरी प्याज का हम अलग से पेस्ट करेंगे और साथ ही हम यहाँ पर प्याज का भी अलग से पेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने प्याज और हरी प्याज का अलग अलग से मैंने पेस्ट कर लिया है।
इसी के साथ हम यहाँ पर घर का बनाया हुआ निहारी मसाला इस्तेमाल करेंगे, जिसके लिए हमें लेना है आठ चम्मच साबुत धनिया, छः चम्मच लेना है साबुत जीरा, दो चम्मच लेना है लौंग, एक इंच का हम लेंगे दालचीनी का टुकड़ा, एक लेंगे हम जायत्री, आधा लेंगे हम यहाँ पर जायफल, एक बदियान का फूल लेना है, चार चम्मच हमें लेना है काली मिर्च और साथ ही हम रोज़ पेटल यहाँ पर छः चम्मच का इस्तेमाल करेंगे। कबाब चीनी हम लेंगे चार चम्मच और छोटी इलायची हम लेंगे बीस से पच्चीस के करीब। सभी को हमें चटनी के जार पर डालकर बिल्कुल एक फाइन पाउडर कर लेना है। मैं यहाँ पर थोड़ा डालूंगी, पहले पाउडर करूँगी, उसके बाद हमें बाकी का डालकर भी पाउडर कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा डालकर इस तरह से पाउडर कर लिया है। अब मैं यहाँ पर बाकी का जितने खड़े मसाले हैं उसे भी डाल दूँगी और दालचीनी का जो है उसे हम तोड़कर यहाँ पर डाल देंगे। तो इस तरह से क्या है ना हम बिल्कुल एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे, जिससे क्या ना हमारा निहारी मसाला बहुत ही खुशबूदार बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से पाउडर कर लिया है और बहुत ही खुशबूदार पाउडर बनकर तैयार होता है। मैं यहाँ पर 10 किलो पाए के हिसाब से ही, उसी क्वांटिटी के हिसाब से मैं यहाँ पर मसाला तैयार कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का अगर हम इस्तेमाल करेंगे क्या है ना पाए का कलर बहुत ही खूबसूरत आता है। तो लीजिए अब जो है हमारा घर का बनाया हुआ निहारी मसाला बिल्कुल बनकर तैयार है, बहुत ही खुशबूदार बनकर तैयार होता है और कोई भी पाउडर मसाले हम यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे। तो इस तरह से निहारी मसाला बनाकर आप किसी भी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए Paya जो है तकरीबन पकते हुए चार घंटा हो चुका है। मैंने इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर पकाया है और बिल्कुल गोश्त जो है वह हड्डी को छोड़ चुका है और यहाँ पर हमने जो पपाया डाला हुआ था ना उसकी वजह से बहुत ही अच्छी तरह से गल चुका है और मैंने इसे डेक पर बनाया है, कुकर का इस्तेमाल नहीं किया है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से पपाया हमने जो डाला हुआ था उसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी पपाया निकाल लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से हमारा Paya गल चुका है। अब मैं स्टोव को ऑफ़ कर लेती हूँ और इस बर्तन को मैं स्टोव से बाहर कर लूँगी और उसी स्टोव पर मैं एक बड़ा सा देगची रख लूँगी जिस पर हमें क्या करना है, Paya का मसाला तैयार करना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ तीन सौ एम एल के करीब Refined oil. थोड़ा सा तेल इस्तेमाल करना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारा पाए में बहुत ही चिकना होता है, चर्बी होता है, तो इसलिए हमें यहाँ पर ज़्यादा ऐड नहीं करना है तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा हमें यहाँ पर डाल देना है चार से पाँच चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे हम दो मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। उसके बाद हमें यहाँ पर प्याज का पेस्ट ऐड कर देना है। हमने जो दो किलो प्याज का पेस्ट करके रखा हुआ था उसे हमें यहाँ पर डाल देना है। प्याज कच्चा है तो हम इसे अच्छी तरह से अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ भून लेंगे ताकि प्याज का कच्चापन चला जाए। फिर उसके बाद हमें यहाँ पर निहारी मसाला ऐड कर देना है। इसे हम अच्छी तरह से प्याज के साथ स्टोव के लो फ्लेम पर भुनेंगे। इसे भुनने के दौरान मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ ताकि मसाला जले ना, और मसाले से तेल छोड़ने तक हम इसकी अच्छी तरह से भुनाई करेंगे स्टोव के लो फ्लेम पर।
अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ, हमने जो हरा प्याज का पेस्ट करके रखा हुआ था उसे मैं यहाँ पर डाल दूँगी और इसे भी हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। optional है, आप चाहें तो इसे डालें या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ, हमने जो Paya बनाकर रखा हुआ है बॉईल करके, उसका जो ऊपर रोगन रहता है वही रोगन का मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ, तो इसलिए मैंने तेल का इस्तेमाल कम किया है। तो चलिए हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक मसाले से तेल ना छोड़ने लगे। तो यहाँ पर देखिए मसाले का कलर भी चेंज हो चुका है और मसाले से तेल भी छोड़ने लगा है, बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अब मैं यहाँ पर सभी पाए को ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पर जो है ना हमने जो और एक देगची पर Paya को बॉईल करके रखा हुआ था, सभी पाए को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। बहुत ही मज़ेदार का Paya का रेसिपी बनकर तैयार होता है, ज़रूर ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी पाए को ऐड कर लिया है। अब मैं एक बार अच्छी तरह से इसे मसाले के साथ मिला लूँगी। इसी के साथ मैं यहाँ पर फिर से एक लीटर पानी ऐड कर देती हूँ। अब मैं यहाँ पर फिर से नमक भी ऐड करूँगी। हमने यहाँ पर पानी ऐड किया है तो यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच के करीब नमक ऐड कर देती हूँ। आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कीजिएगा। पहले भी हमने Paya को बॉईल करते वक्त नमक डाला हुआ है। इसी दरमियान अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दो कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो कप बारीक कटा हुआ पुदीने के पत्ते और साथ ही एक इंच का अदरक जिसे मैंने बारीक काट लिया है। दस से बारह हमें साबुत हरी मिर्च लेना है जिसे हमें यहाँ पर डाल देना है। हरी मिर्च को आपको चीरा नहीं लगाना है, साबुत ही डाल देना है। तो अब हमें क्या करना है, इस पाए को पकने के लिए छोड़ देना है तकरीबन थर्टी मिनट्स के लिए। Paya जब मसाले के साथ अच्छी तरह से पकेगा स्टोव के लो फ्लेम पर, तभी इसका टेस्ट निखर कर आएगा। तो चलिए हम इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं तीस मिनट के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Paya बिल्कुल बनकर तैयार है, यानी Nalli Nihari बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने इसे बनाकर आप लोगों के साथ शेयर किया है। अगर आप चाहते हैं इस तरह से ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना तो आप इस रेसिपी को फॉलो करके बना सकते हैं। बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। खासकर सर्दियों के मौसम में Paya हर घर में बनाया जाता है, चाहे वो मटन का हो या फिर बड़े का हो। Paya खाना हर किसी को बहुत ही पसंद भी होता है। इसे खाने से जोड़ों की दर्द जो होती है वो दूर हो जाती है और माइग्रेन की प्रॉब्लम भी कम हो जाती है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। मैंने यहाँ पर ज़्यादा क्वान्टिटी में आप लोगों के साथ बनाकर शेयर किया है परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Paya की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।